स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे fan code ECI Austria T ten match का जो मैच होने वाला है। ईसीएस तो मैच हो गया, अब ईसीआई सीरीज़ नई स्टार्ट हो रही है दोस्तों। तो दोस्तों जो fan code ECI T ten series है उसको मैं कवर करने के लिए आ गया हूँ। दोस्तों इस वीडियो में आप लोग को पूरी जानकारी देने की कोशिश करूँगा, सारे प्लेयर्स के बारे में यहाँ पे डिस्कस करेंगे दोस्तों, किसको अपनी टीम में लेना है और बेस्ट से बेस्ट करने का कोशिश करेंगे इस मैच में, ठीक है। जो लोग नए हैं मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो, टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया हो तो टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हो दोस्तों, ठीक है। टेलीग्राम का लिंक दोस्तों मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर रहा हूँ और, और कमेंट सेक्शन में भी है, तो वहाँ से आप लोग सीधा टेलीग्राम पर आ सकते हैं दोस्तों, ठीक है। टेलीग्राम ज्वाइन करना इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पे दोस्तों ऑफिशियल जो लाइनअप रहता है मैं यहाँ पे आपको वो प्रोवाइड कर दूंगा दोस्तों। और मेरी जो टीम है, अगर आप खेलना चाहते हो तो बिल्कुल मेरी टीम से भी खेल सकते हो, अगर मेरा सजेशन लिख के खेलना चाहते हो तो बिल्कुल भी टेलीग्राम से मैं बहुत कुछ आपको बताऊंगा, कैप्टन वाइस कैप्टन किसको बनाना है फाइनल, ठीक है। तो दोस्तों यही सब चीज़ों के लिए टेलीग्राम को ज्वाइन कर लो फटाफट से। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं अब सीधा मैच के बारे में। तो ईसीआई ऑस्ट्रिया टी टेन का ये सीरीज पहला मैच नंबर पहला खेला जाएगा ऑस्ट्रिया और चीज रिपब्लिक टीम के बीच में, ठीक है, मतलब AUT और CZR के बीच में, ठीक है। एक बजे मैच स्टार्ट होगा दोस्तों। और वेदर की बात करें तो रेन के चांसेस यहाँ पे बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। वेन्यू की बात करें तो Sieben cricket ground lower Austria का ग्राउंड रहेगा दोस्तों, वही ग्राउंड जिसमें अभी ईसीएस के मैचेस हुए हैं, ठीक है। पिच रिपोर्ट की बात करें तो एक बैलेंस सरफेस आपको ओवरऑल देखने को मिलेगा क्योंकि दोस्तों न्यूट्रल विकेट रहेगा। और यहाँ पे लास्ट मैच रिकॉर्ड की बात करें दोनों टीमों की तो ऑस्ट्रिया की जो टीम है ना वो अभी तक जो पांच मैच खेली है जिस जिसमें दोस्तों चार मैच विन किया है, एक मैच हारा है, तो ये टीम काफ़ी स्ट्रांग रहेगी आज। और CZR की जो टीम है पांच मैच हार करके आ रही है, लास्ट के पांचों मैच ये हार करके आ रही है। तो दोस्तों CZR की टीम थोड़ी सी वीक लगती हुई मुझे नज़र आ रही है, ठीक है। एवरेज स्कोर की बात करें यहाँ पे बैटिंग करते हुए तो अस्सी से एक सौ दस के बीच में आपको देखने को मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं टीम AUT के प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन के बारे में। तो यहाँ से ओपन करने चाहिए दोस्तों मार्क सिम्पसन पार्कर और इकबाल हुसैन, ठीक है। मोस्ट प्रॉब्ली यही दोनों इंपॉर्टेंट हैं और यही ओपन करने चाहिए। तो दोस्तों मार्क सिम्पसन पार्कर ओपनिंग के साथ साथ आपको दो ओवर की बॉलिंग भी करा करके देगा, तो मोस्ट इंपॉर्टेंट पिक है, बिल्कुल आपकी टीम में ये होना चाहिए। इवन कैप्टन वाइस कैप्टन भी इसको करके चलना है, ठीक है। इकबाल हुसैन है और टी इसका भी काफ़ी ज़बरदस्त दोस्तों रिकॉर्ड है टी टेन के अंदर, देख सकते हो पचास मैच में दोस्तों एक हज़ार अट्ठासी रन पच्चीस का एवरेज है। और साथ ही पार्ट टाइम बॉलिंग भी कराता है, लेकिन इस सीजन बहुत कम बॉलिंग कर रहा है। दो हज़ार तेईस में जिसने पंद्रह टी टेन के मैच खेले उसमें तीन सौ छियालीस रन के छब्बीस के एवरेज से, तो काफ़ी अच्छा पिक है। Iqbal Hussain, Mark Simpson important दोनों ओपनर बिल्कुल आपकी टीम में होने चाहिए, ठीक है। उसके बाद दोस्तों रजमल सिघीवाल हैं, अभी दो हज़ार तेईस के अंदर दोस्तों अट्ठारह मैच इसने खेला जिसमें दो सौ सत्रह रन इसके नाम है, इक्कीस का एवरेज है। ये प्लेयर भी काफ़ी ज़बरदस्त है, हिटिंग बेहतरीन है इसका, बिल्कुल आप अपनी टीम में लेकर के चल सकते हो। अब्दुल्ला अकबर जन है दोस्तों, टी टेन दो हज़ार तेईस में दोस्तों दस मैच खेला, उसमें दो सौ छत्तीस रन किए, उनतीस के एवरेज से और दस विकेट भी इसके नाम है दोस्तों सत्रह ओवर डाल के। खेलेगा तो दो ओवर की बॉलिंग कराएगा दोस्तों, इंपॉर्टेंट पिक है, बिल्कुल आपकी टीम में ये प्लेयर भी होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद दोस्तों देख सकते हो मिर्जा हसान आएंगे। मिर्जा हसान दो हज़ार तेईस टी टेन में दोस्तों उन्नीस मैच खेला, चार सौ तेईस रन किए, तीस के एवरेज से। प्लेयर काफ़ी ज़बरदस्त था दोस्तों, वन डाउन बैटिंग करने आ रहा था, लेकिन अभी देखना पड़ेगा कि इसका पोजीशन क्या होता है बैटिंग करने का, ठीक है, उसके अकॉर्डिंग लेंगे। हार्ड हिटर बैट्समैन है, बिल्कुल टीम में लेकर के चल सकते हो। नवीन विजय सेकरा है दोस्तों, अभी टी टेन दो हज़ार तेईस में जस्ट खेला ई सी एस का, उसमें दोस्तों दस मैच में एक सौ चार रन किए। बैटिंग से उतना अच्छा खासा एडवांटेज नहीं है दिया, और बॉलिंग से दोस्तों पाँच विकेट ही इसने लिया है, ठीक है। ड्रॉप करना चाहो तो ड्रॉप करने का इसको रिस्क ले सकते हो दोस्तों। मेहर चीमा है और दो हज़ार तेईस टी टेन में दोस्तों सोलह मैच में दो सौ छब्बीस रन है, पच्चीस के एवरेज से ओपन करा रहा था। बाकी दोस्तों अभी बैटिंग के बहुत कम चांसेस रहेंगे इसके, क्योंकि अच्छे अच्छे प्लेयर्स हैं ऑस्ट्रिया की टीम टीम में। तो दोस्तों इसको ड्रॉप करना चाहो तो बिल्कुल करके चल सकते हो, ठीक है। जावेद जदरान है, दो ओवर की बॉलिंग कराएगा, इंपॉर्टेंट पिक है। दो हज़ार तेईस में दोस्तों टी टेन के चौबीस मैच खेला उसने, उसमें तेईस विकेट इसके नाम है, तिरालीस ओवर डाल के। तो इंपॉर्टेंट है, बैटिंग बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूशन करता है, तो आपकी टीम में ये होना चाहिए। उसके बाद दोस्तों इत्ती बरसा आई दीदार आई दीदार हैं, ठीक है, और जो कि टी टेन का दो हज़ार तेईस में सत्रह मैच खेला है दोस्तों, उसमें पंद्रह विकेट इसके नाम है, उनतीस ओवर डाल के इंपॉर्टेंट पिक है, बिल्कुल आपकी टीम में होना चाहिए। दो ओवर का पूरा पूरा बॉलिंग कराते हुए दिख जाएगा आपको। उस्मान खान है दोस्तों, टी टेन दो हज़ार तेईस में दोस्तों आठ मैच इसने खेला, उसमें नौ विकेट इसने लिए हैं, ठीक है। लेकिन देखना पड़ेगा दोस्तों कि अभी ये बॉलिंग कराएगा कि नहीं। बाकी इंपॉर्टेंट प्लेयर है, बिल्कुल ही आपकी टीम में रख सकते हो अगर खेलेगा तो, ठीक है। बॉलिंग बहुत कम कराया, ठीक है, लेकिन दोस्तों इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेगा, ठीक है। लास्ट में ही बॉलिंग करा रहा था, लास्ट के मैचेस में ही आठ मैच में, ठीक है, नौ विकेट इसके नाम। तो उमर तारिक है दोस्तों, डेथ में बॉलिंग कराने आता है। दो हज़ार तेईस में दोस्तों उन्नीस मैच में उनतीस विकेट इसके नाम है, बत्तीस ओवर डाल के। दोस्तों इंपॉर्टेंट ये भी बिल्कुल रहेगा, तो आपकी टीम में बिल्कुल आप इसको लेकर के चलिएगा। अभी के लिए यहाँ से इंपॉर्टेंट प्लेयर की बात करूँ दोस्तों तो आपके लिए Mark Simpson Parker, Iqbal Hussain, Rajmal Sihiwal, Abdullah Akbar जन इंपॉर्टेंट है। और दोस्तों नीचे से देखा जाए तो बॉलर्स को यहाँ पे पिक करना पड़ेगा, जैसे जावेद जदरान है और आई दीदार यहाँ पे हैं, उमर तारिक हैं, तो ऐसे प्लेयर्स को बिल्कुल आप बिल्कुल लेकर के चलिएगा। बाकी बेंच में भी तीन प्लेयर हैं, अगर खेलेंगे तो मैं आपको टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा, रिकॉर्ड आप यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है, प्लेयर्स के। और दोस्तों यहाँ पे स्टार्टिंग के ओवर आपको जावेद जदरान, आई दीदार करते दिखेंगे। डेथ के ओवर्स में दोस्तों उमैर तारिक और मार्क सिम्पसन पार्कर बॉलिंग करते हुए दिख जाएंगे। तो चलिए दोस्तों अब बात करते हैं टीम सी जेड आर के प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन के बारे में। तो दोस्तों यहाँ से ओपन करने चाहिए सुदेश विक्रम सेकरा, ठीक है, और अरुण अशोकन, मोस्ट प्रोबेबली दोनों ओपन करने चाहिए।
और सुदेश विक्रम शेखरा का टी टेन के अड़तालीस मैच में दोस्तों एक हज़ार तीन सौ पैंतीस रन, सैंतीस का एवरेज है, इकतीस विकेट इसके नाम अठहत्तर ओवर डाल के दो ओवर की बॉलिंग के साथ साथ आपको ओपनिंग देगा, इंपॉर्टेंट पिक रहेगा, बिल्कुल आपकी टीम में होना चाहिए प्लेयर, ठीक है। उसके बाद सो अरुण अशोकन है टी टेन के अंदर दोस्तों सत्ताईस का एवरेज है इसका, इंपॉर्टेंट पिक है, बिल्कुल आपकी टीम में ये प्लेयर भी होना चाहिए दोस्तों। हार्ड हिटिंग करना आता है इसको, आपके लिए अच्छा खासा पॉइंट दे के जाएगा, ठीक है। उसके बाद सो सबवाउन दाविजी हैं और इसने 2023 में दोस्तों नौ टी टेन के मैच खेले, जिसमें दोस्तों दो विकेट ही रहा, इसको चांस बहुत कम मिला, इसीलिए थोड़ा सा इसका एवरेज भी कम हो गया, ठीक है। लेकिन दोस्तों ओवरऑल टी टेन में साठ मैच में दोस्तों एक हज़ार तीन सौ तेरह रन, सत्ताईस का एवरेज है, बयालीस विकेट अस्सी ओवर डाल के। बाकी दोस्तों इस मैच में इसको चांस मिल सकता है, बिल्कुल आप इसको लेकर के चलिएगा। ऋतिक तोमर है दोस्तों टी टेन के छत्तीस मैच में सात सौ तीस रन, उनतीस का एवरेज है, बीस विकेट इसके नाम है, बावन ओवर डाल के खेलेगा तो दो ओवर की बॉलिंग करा सकता है, बिल्कुल आप इसको ट्राई कर सकते हो अपनी टीम में, ठीक है। नीचे से दोस्तों आपके लिए सबीज भुयान है और उसके बाद आएंगे टी टेन के बत्तीस मैच में चार सौ चौवन रन, इक्कीस का एवरेज है, पच्चीस विकेट इसके नाम, पचपन ओवर डाल के दो ओवर की बॉलिंग कराता है, इंपॉर्टेंट पिक रहेगा, बिल्कुल आप अपनी टीम में लेकर के चल सकते हो, ठीक है। उसके बाद दोस्तों शरण रामकृष्ण है, ड्रॉप करके चल सकते हो, उतना अच्छा खासा रिकॉर्ड नहीं है, उन्नीस का एवरेज से ही रन बनाता है, ठीक है, तो ड्रॉप करने का रिस्क इसको ले सकते हो। उसके बाद तो सत्यजीत सेन गुप्ता हैं, टी टेन के पचास मैच में इकचालीस विकेट इसके नाम है, प्लेयर काफ़ी ज़बरदस्त है, बैटिंग बॉलिंग दोनों करना आता है इसको, बिल्कुल आपकी टीम में ये होना चाहिए, ठीक है। अभी तक काफ़ी अच्छा टी टेन में रिकॉर्ड रहा इसका। उसके बाद रियाज आफरीदी हैं, ग्यारह मैच में पाँच विकेट बाईस ओवर डाल के, हर मैच में ये खेलता है तो दो ओवर की बॉलिंग कराता है, इंपॉर्टेंट पिक रहेगा, साथ ही बैटिंग से भी ठीक ठाक कंट्रीब्यूशन करता है, ठीक है। लेकिन बैटिंग आने के चांसेस तो बहुत कम रहेंगे इसके, क्योंकि बॉलर है ये, ठीक है। तो दोस्तों बिल्कुल, लेकिन इसको टीम में लेकर के चलो, पूरा पूरा दो ओवर कराएगा तो इंपॉर्टेंट रहेगा। नीरज त्यागी हैं, टी टेन के तैंतीस मैच में पंद्रह विकेट इसके नाम है, इकसठ ओवर डाल के, ये भी आपको दो ओवर की पूरा पूरा बॉलिंग कराते हुए दिखेगा, इंपॉर्टेंट रहेगा, नीरज त्यागी ट्राई करके चल सकते हो। उसके बाद दोस्तों त्रिपुरी कन्हैया लाल हैं, टी टेन के तीस मैच में सोलह विकेट इसके नाम, पचास ओवर डाल के ड्रॉप करके चल सकते हो। मुझे नहीं लगता कि इस मैच में इसको चांस दिया जाएगा, लेकिन दोस्तों रिकॉर्ड ठीक ठाक है, रिकॉर्ड आप देख लीजिए, काफ़ी अच्छा रिकॉर्ड है। बाकी प्लेयर को चांस मिलना ना मिलना मैच के ऊपर डिपेंड करेगा। उसके बाद दोस्तों मुराली वंदरसी हैं, टी टेन के सत्रह मैच में दोस्तों बीस विकेट दस विकेट इसके नाम है, बाईस ओवर डाल के, उतना अच्छा खासा रिकॉर्ड नहीं लगा मुझे दोस्तों, ड्रॉप करना चाहो तो कर सकते हो, ठीक है। अभी के लिए यहाँ से इंपॉर्टेंट प्लेयर की बात करूँ तो सुदेश विक्रम शेखरा, अरुण अशोकन इंपॉर्टेंट है और एस डाविजी यहाँ से इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ठीक है। नीचे से लेना चाहो तो ऋतिक तोमर को भी अपनी टीम में लेकर के चल सकते हो आप लोग। और दोस्तों यहाँ पे सबीज भुयन भी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, ठीक है। नीचे से आपके लिए इंपॉर्टेंट है सत्यजीत सेन गुप्ता और यहाँ से नीरज त्यागी, रियाज आफरीदी प्लेयर्स यहाँ पे इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, ठीक है। बेंच के प्लेयर्स में, बेंच में भी तीन प्लेयर हैं, अगर ये खेलते हैं तो मैं आपको टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा।
रिकॉर्ड यहाँ से आप लोग रीड कर सकते हो, लेकिन उतना अच्छा खासा रिकॉर्ड नहीं है इनका। स्टार्टिंग के ओवर आपको सुदेश विक्रम सेकरा, नीरज त्यागी करते दिख सकते हैं। डेथ के ओवर्स में आपको नीरज त्यागी, रियाज आफरीदी बॉलिंग करते हुए दिख सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों ये तो हो गया प्लेयर के स्टेट्स के बारे में। बात करते हैं एक डेमो टीम की। तो दोस्तों यहाँ पे विकेट कीपिंग सेक्शन में आपको मेहर चीमा, रामकृष्णन दिखेंगे। दोस्तों जो भी अगर बैटिंग में जो ऊपर बैटिंग करने आएगा उसको लेंगे। अगर मेहर चीमा लाइनअप में ऊपर रहेंगे तो बिल्कुल इनको लेना है, या फिर या फिर एस रामकृष्णन रहेंगे तो उनको लेना है, ठीक है। दोस्तों अभी के लिए तो डेमो टीम के लिए मैं चीमा को ले रहा हूँ। बैटिंग सेक्शन से दोस्तों मार्क सिम्पसन, पारगन, अशोकन, सीगीवाल, ये तीन प्लेयर इंपॉर्टेंट है। डाविजी को भी अपनी टीम में लेकर के चलूँगा। आई हुसैन अगर ओपनिंग करने आएगा तो बिल्कुल आपकी टीम में होना चाहिए, और अब्दुल अकबर जन यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये छः प्लेयर बैटिंग सेक्शन से बिल्कुल मैं अपनी टीम में लेकर के चलूँगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों ऑलराउंडर सेक्शन से विक्रम सेकरा, ऋतिक तोमर इंपॉर्टेंट है, तो ये दोनों प्लेयर्स को मैं बिल्कुल अपनी टीम में लेकर के चलूँगा। मिर्जा आसान एक अच्छा प्लेयर है, हिटिंग करना आता है दोस्तों, लेकिन इसका बैटिंग कहाँ पे आएगा वो चीज़ देखना पड़ेगा। सिलेक्शन थोड़ा कम है। एन विजय सेकरा का भी सिलेक्शन बहुत कम है, लेकिन देखना पड़ेगा दोस्तों। ऐसे काफ़ी अच्छे अच्छे प्लेयर हैं, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पे सबीज भूयन इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेगा, तैंतीस परसेंट सिलेक्शन है, रिकॉर्ड काफ़ी बढ़िया है इसका, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे एक प्लेयर मुझे और लेना पड़ेगा, तो यहाँ पे ऑप्शन बहुत सारे हैं क्योंकि सभी अच्छे प्लेयर्स हैं यार, इस I T ten वाले सारे प्लेयर्स अच्छे हैं, लेकिन सबको तो पिक नहीं कर सकते ना भाई। तो यहाँ पे दोस्तों मैं सेन गुप्ता को अपनी टीम में लेकर के गया हूँ दोस्तों। तो दोस्तों ये मेरी एक डेमो टीम है, बाकी फाइनल टीम ये नहीं है, फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी जितने भी चेंजेस के साथ, ठीक है। दोस्तों कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए अशोकन, अशोकन और मार्क सिम्पसन पार्कर, और दोस्तों एस विक्रम सेकरा यहाँ पे कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए, अब्दुल अकबर जन यहाँ पे कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए रहेंगे। तो ये चार प्लेयर्स अभी के लिए कैप्टन वाइस कैप्टन आपको बता रहा हूँ। टीम सेट कर लो ग्रैंड लीग की, फाइनल टीम मैं आपको टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर दूंगा दोस्तों, ठीक है। वीडियो अच्छा लगे तो बिल्कुल लाइक किया करो, चैनल को सब्सक्राइब किया करो, शेयर भी कर दिया करो अपने फ्रेंड्स को जो भी खेलते हैं, थोड़ा सा हेल्प उनको भी मिल जाए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, थैंक यू सो मच.